नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे मुख्यमंत्री अभ्युदय कोचिंग योजना के बारे में, जिसे बताया गया था कि ये कोचिंग सभी उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों के लिए होगी और इसमें सभी लोगों को कोचिंग का जो शेड्यूल है, जो कोचिंग करने में दिक्कतें हो रही थी, उनके लिए ये फ़ायदेमंद होगा। जो तैयारी करते हैं विभिन्न परीक्षाओं की, जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए, तो वो फॉर्म आ गया है और उस ये सभी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए है, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, एससी एसटी हो, हैंडीकैप्ड, सभी के लिए हैं और ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। कैसे करेंगे अप्लाई, आइए इस पर्टिकुलर वीडियो में देखते हैं और समझते हैं कि एक स्टेप को। इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो लिंक है वो मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आप सीधा वहां जाकर अप्लाई कर पाएंगे। और ये है पढ़ेगा उत्तर प्रदेश बढ़ेगा उत्तर प्रदेश, हर संभव प्रयास सफलता की ओर। तो आइए शुरू करते हैं ये महत्वपूर्ण वीडियो जो सभी तैयारी करने वाले छात्रों के लिए उपयोगी होगा। देखिए, हम आ गए हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ आप देख सकते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में भी आप समझ सकते हैं। आप यहाँ देखिए, ये abhyuday dot U P dot G O V dot in है, how to apply. तो यहाँ पर आप नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो स्क्रॉल करने पर आपको देखिए ये आपको how to apply, you can apply for online and offline classes by the following these steps. तो यहाँ पर ये स्टेप्स आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। एक selection examination, fill up the forms, verify accounts और गेट कंफर्मेशन। ये चार स्टेप में ये फॉर्म आपका है। यहाँ पर आप आसानी से इसे देख सकते हैं। देखिए, ये चार स्टेप में फॉर्म है। पहले आपको क्या करना है, एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है, किस एग्जाम एग्जामिनेशन के लिए आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, फिर फिलअप फॉर्म करना है, फिर वेरीफाई अकाउंट्स कर देना है और, और गेट कंफर्मेशन कर देना है। तो ये चीज़ें आपकी समझ में आ गई होंगी, आप आसानी से, और सभी वर्गों के लिए है, मैं एक बार फिर से बता दूं। और ये यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो आइए रजिस्ट्रेशन करने के लिए चलते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर टिक किया और सीधा हम आगे स्टेप पे बढ़ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम फॉर्म हमारे सामने ओपन हो गया है। तो यहाँ सबसे पहले हमने बताया था कि आपको एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ एग्जामिनेशन सेलेक्ट करने के लिए आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, चाहे यूपीएससी, यूपीपीएससी प्रीलिम्स, मेंस हो गया या इंटरव्यू के लिए पर हो गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनडीए है, सीडीएस है, जेई है, नीट है और अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स यहाँ पर हैं। तो आप किसी में भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे अगर हम मान लीजिए कि आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए अदर के लिए आप जाते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी और टेट इनके लिए जाते हैं, तो यहाँ पर आप टिक करिए। जिसमें भी आप टिक करेंगे तो आप सामने फॉर्म सेम खुल के आएगा। तो ये हमने इस जगह पर एग्जामिनेशन सेलेक्ट कर लिया है। अब एग्जामिनेशन सेलेक्ट करने के बाद आप देखिए यहाँ पर पर्सनल डिटेल बहुत छोटा सा फॉर्म है और बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं मांगी गई है। तो यहाँ आप अपना नाम भरिए, जो प्रॉपर में नाम है आपके टेंथ की मार्कशीट पर। यहाँ ईमेल भरना बहुत ज़रूरी है। फिर अपना फ़ोन नंबर, क्योंकि इसी दोनों नंबर्स पर यानी ईमेल पर और मोबाइल नंबर पर ही आपको जो है ओटीपी प्रोवाइड होगी, यानी ये दोनों चीज़ें आप देख लीजिए। फिर यहाँ से आपको डिवीज़न सेलेक्ट करना है, आप किस मंडल में आते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो मंडल्स दिए गए हैं उन्हें आप देख सकते हैं आसानी से। देखिए आगरा, अलीगढ़, इलाहाबाद, आजमगढ़, बरेली, बस्ती, चित्रकूट, देवीपाटन, अयोध्या, गोरखपुर, लखनऊ, मेरठ, मिर्ज़ापुर, मुरादाबाद, सहारन, वाराणसी डिवीज़न, झांसी, कानपुर। तो ये टोटल 18 मंडल हैं, इसमें से कुछ कम हैं अभी और अपडेट होते रहेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आसानी से। तो अगर मान लीजिए हमने लखनऊ डिवीज़न यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, अब यहाँ पर योर क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। आपकी हाई स्कूल है, एलेवेंथ है, इंटरमीडिएट है, ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है या अदर। तो मान लीजिए हमने यहाँ पर ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लिया। फिर आपका जो है यहाँ पर सेलेक्ट एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर आप यूपी ट्रिपल एस सी, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, तो यूपी ट्रिपल एस सी या बी एड या टेट जो भी हैं, जैसे मान लीजिए हमने वहाँ पर अदर एग्जाम्स में सेलेक्ट किए थे, तो अगर आपके पास रोल नंबर यहाँ पर है इस फॉर्म का, किसी का आपने फॉर्म अप्लाई किया था यूपी ट्रिपल एस सी के तहत, तो आप यहाँ पर वो फॉर्म फिलअप कर दीजिए। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर आप देखिए यहाँ पर आपको एड्रेस सेलेक्ट करना है, तो सेलेक्ट your address, आप यहाँ से अपने जितने भी आपके डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ सारे दिए गए हैं, आप कोई भी ले सकते हैं। तो ये चीज़ें आप सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे जैसे हमने यहाँ पर लखनऊ सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद आपको यहाँ पर एड्रेस अपना फिलअप कर देना है। और एड्रेस फिल करने के बाद आप आसानी से यहाँ पर देखेंगे ये एड्रेस यहाँ पर फिल हो गया। फिर उसके बाद आप यहाँ से सबमिट कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपको एक नया इंटरफेस यहाँ पर मिल जाएगा। आपने यहाँ पर सबमिट किया और सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर चीज़ें इस तरीके से प्लीज़ वेट करने का ऑप्शन देने लगेगा, क्योंकि हमने सारी यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल कर दी है। और वैसे ही तुरंत आपको यहाँ प्लीज़ वेट का ऑप्शन देने लगेगा। और प्लीज़ वेट के बाद जैसे ही ये हो जाएगा तो वैलिडिटी यहाँ पर वैलिडेट करने लगेगा, आपसे आपके नंबर पर ओटीपी पहुँच जाएगा। यहाँ पर जो आपके पास ईमेल एड्रेस आपने दिया था वो यहाँ पर लिखा होगा, मोबाइल नंबर जो आपने दिया वो यहाँ पर लिखा होगा। अगर आपको नहीं पहुँच रहा है तो रिसेंड यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ से जो है आप देख सकते हैं कि रिसेंड your mobile के लिए। तो यहाँ पर आप पहले वाले स्टेप में जो है यहाँ आप देख सकते हैं, पहले वाले में ईमेल भरिए, ईमेल के थ्रू जो है ओटीपी मिली है उसे भरिए और यहाँ पर आप जो आपको मोबाइल के थ्रू ओटीपी मिली है उसे भरिए और फिर यहाँ से आप इसे वैलिडेट कर दीजिए। जैसा ही करेंगे तो आपको एक नया स्टेप यहाँ पर आप मिलेगा और ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल वीडियो रह रहा होगा। और अब बाकी चीज़ें आगे का देखते हैं इसमें। तो इस प्रकार आपने देखा कि सबसे पहले हमने क्या किया, एग्जामिनेशन सेलेक्ट किया, फिर फॉर्म को फिल किया, फिर वेरीफाई किया और गेट कंफर्मेशन कर लिया। तो ये चारों स्टेप्स आपको फॉलो कर लेना है और इसके बाद चीज़ें आपकी ओके हो जाएंगी और आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ जो अभ्युदय योजना के तहत कोचिंग है उसके बारे में नहीं पढ़ेगा उत्तर प्रदेश बढ़ेगा उत्तर प्रदेश, हर संभव प्रयास सफलता की ओर, इसके तहत आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे, आसानी से इस कोचिंग का लाभ उठा पाएंगे, जिसमें बताया गया है कि विषय विशेषज्ञ ही इसमें पढ़ाएंगे और एक अच्छे ट्यूटर के थ्रू आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए अच्छा होगा और आपके लिए बहुत यूज़फुल वीडियो होगा। जिस और आप मेरी तरफ से एक रिक्वेस्ट है, इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, जिससे सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग अप्लाई कर सकें। आप लोग जिस मंडल में रहते हैं उसी मंडल में इसे अप्लाई करिए, जिससे आपको कोचिंग जाना अनिवार्य हो जाए, क्योंकि इसका उद्देश्य यही है कि किसी को ज़्यादा अपने दूरी, अपने घर से दूरी पर जाना ना पड़े पढ़ने के लिए। आप जिस मंडल में हैं रहते हैं उसी मंडल में आप अप्लाई कर दीजिए, वहीं आपको सेंटर अलॉट हो जाएगा और आसानी से आप वहां पर पढ़ पाएंगे। तो इस तरीके की इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, जिससे उनको भी लाभ मिल सके। और इसी के साथ अगर कोई कहीं पर त्रुटि है, अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे आपके उस कन्फ्यूज़न को दूर किया जा सके। तो मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेशन के साथ, जो अभ्युदय योजना हो उससे रिलेटेड अगर अगली इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से सूचना दी जाएगी।